ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। आज संत श्री गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा विरचित Sri Ram Charit Manas के अरण्यकांड से संबंधित और एक पद की व्याख्या अब मैं करने जा रहा हूँ। सापत ताड़त परुष कहंता, विप्र पूज्य अस गावहि संता। पूजिव बिप्र सील गुण हीना, शूद्र न गुण गण ज्ञान प्रबीना। कहि निज धर्म ताहि समुझावा, निज पद प्रीति देखि मन भावा। रघुपति चरण कमल सिरु नाई, गयउ गगन आपन गति पाई। ताहि देहि गति राम उदारा, सबरी के आश्रम पगु धारा। सबरी देखि राम गृह आए, मुनि के बचन समझ जिय भाए। सरसिज सो लोचन बाहु बिसाला, जटा मुकुट सिर उर बनमाला। श्याम गौर सुंदर दोउ भाई, सबरी परी चरण लपटाई। प्रेम मगन मुख बचन न आवा, पुनि पुनि पद सरोज सिर नावा। सादर जल लय चरण पखारे, पुनि सुंदर आसन बैठारे। कंद मूल फल सुरसि अति दिए राम कहु आनी। प्रेम सहित प्रभु खाए बारंबार बखानी। अब क्या हुआ आगे देखेंगे। सापत ताड़त परुष कहंता, विप्र पूज्य अस गावहि संता। पूजिवि विप्र शील गुणहीना, शूद्र न गुण गण ज्ञान प्रवीणा। यहाँ तुलसीदास जी को इस शब्द के बारे में हमें विरोध करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि यहाँ ब्राह्मण कोई जातिवाचक शब्द नहीं है, शूद्र भी कोई जातिवाचक। आज हम अपनी मूर्खता के कारण जन्म से माना है वो अलग बात है, लेकिन ये तो वास्तव में भारतीय सनातन धर्म में ये तो वर्क डिवीजन है। मतलब इस समाज हित के लिए अपने पढ़ाई अर्थात ज्ञान यज्ञ आदि के द्वारा, आजकल की भाषा में बोलना है तो सारे वैज्ञानिक, डॉक्टर, इंजीनियर, मतलब जो भी अपनी पढ़ाई से समाज के हित करता है वो सब ब्राह्मण है। इसलिए वो कहते हैं कि शाप देता हुआ, मारता हुआ, कठोर वचन कहता हुआ भी ब्राह्मण पूजने, मतलब यहाँ शाप देना नहीं। कोई अगर इतने पढ़ा लिखा कोई वैज्ञानिक हो, अगर किसी कारण थोड़ा गुस्सा कहने पर भी उसे हमें गलत मानने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसे संत वाक्य हैं। और यहाँ शुद्ध वाली बातें जाति से नहीं, जो श्रम करने वाला है। और इसके बारे में बताते हैं, कहीं निज धर्म ताहि समुझावा, निज पद प्रीति देखि मन भावा। रघुपति चरण कमल सिरुनाई, गयव गगन आपन गति पाई। प्रभु श्री रामचंद्र जी ने अपना धर्म मतलब भागवत धर्म कहकर उसे समझाया, क्योंकि यह भारतीय सनातन धर्म की बात है कि यहाँ सारे मनुष्य समान हैं, कोई भेदभाव नहीं है। अपने कार्य के कारण, अपनी प्रतिभा के कारण कोई भी हो तो प्रोटोकॉल तो चलता ही रहता है, क्योंकि इसमें कोई गलत बात नहीं। अगर अगर कहीं कोई कार्यालय में जाना है तो वहाँ भी एक प्रोटोकॉल रहता है। सब वहाँ का जो सबसे अंदर मतलब जो अटेंडर होता है वो सीईओ रहता है, ये दोनों एक थोड़े ही हो जाते हैं। ये तो हम इसको तो हम गलत मानने की कोई ज़रूरत नहीं है, प्रोटोकॉल है। वैसे ही यहाँ भारतीय सनातन धर्म में सब प्रोटोकॉल की बात है, अपने कार्य से ही जाती होती है, जन्म से नहीं है। अब यहाँ देखिए प्रभु बताए हैं कि अब सारे जो प्रेम देखकर उन्हें एक मन को पाया और जो प्रभु श्री रामचंद्र जी के शरण चरण कमलों में सिर नवाकर जब वो गंधर्व का स्वरूप पाकर आकाश में चला गया है। अब आगे क्या हुआ? ताहि देहि गति राम उदारा, सबरी के आश्रम पगुधारा। सबरी देखि राम गृह आए, मुनि के बचन समझ जिय भाए। उदार श्री राम जी उसे गति देखकर, मतलब राक्षस तो अब जो जिस प्रकार अपने शाप विमोचन होते ही गंधर्व के रूप में फिर वो वापस चले गए और आगे अब प्रभु श्री रामचंद्र जी शबरी जी के आश्रम में पधारे। शबरी जी ने प्रभु श्री रामचंद्र जी को घर में आए देखा, तब मुनि मातंग जी के वचनों को याद करके उनका मन अत्यंत प्रसन्न हो गया है। सरसिज लोचन बाह बिलासा, जटा मुकुट सिर उर बनमाला। श्याम गौर सुंदर दो भाई, सबरी परी चरण लपटाई। कमल सदृश नेत्र और विशाल भुजा वाले, सिर पर जटाओं का मुकुट और हृदय पर वनमाला धारण किए हुए सुंदर सांवले और गोरे दोनों भाइयों के चरणों में शबरी जी शबरी जी लिपट पड़ी हैं। प्रेम मगन मुख बचन न आवा, पुनि पुनि पद सरोज सिर नावा। सादर जल लय चरण पखारे, पुनि सुंदर आसन बैठारे। वे प्रेम में मग्न हो गई, क्योंकि मुख से वचन ही नहीं निकलता है, क्योंकि प्रभु को सामने देखकर वो बहुत आश्चर्यचकित हो गई हैं। बार बार चरण कमलों में सिर नवा रही हैं। फिर उन्होंने जल लेकर आदर पूर्वक दोनों भाइयों के चरण धोए और फिर उन्हें सुंदर आसनों पर बैठाया।
कंद मूल फल सुरस अति दिए राम कहूँ आनी, प्रेम सहित प्रभु खाएं बारंबार बकानी। उन्होंने अत्यंत रसीली और स्वादिष्ट कंदमूल, और आजकल की भाषा में बोले तो प्योरली ऑर्गेनिक फल खिलाए, क्योंकि वन में है, कोई दिक्कत नहीं हुआ। फल लाकर प्रभु श्री रामचंद्र जी को दिए। प्रभु ने बार बार प्रशंसा करके उन्हें प्रेम सहित खाया, क्योंकि ऐसे खाना ही नहीं, उनकी प्रशंसा भी कर रहे हैं। इस पद का और एक बार मैं संक्षेप में बताना चाहता हूँ। यह संत कहते हैं, मतलब भारतीय सनातन धर्म में जाति जन्म से नहीं कर्म से है, इसीलिए ब्राह्मण को सर्वदा वो पूजनीय, मतलब जो सबसे विज्ञान वैज्ञानिक सबसे पूजनीय हैं। अगर जो शुद्ध मतलब उसको कम नहीं है, मतलब उनकी तुलना में कम हो सकता है, लेकिन वो भी इस समाज में अपना अंग है, क्योंकि अगर खेती बाड़ी नहीं है तो हम कैसे खाना खाते हैं। तो ये सिर्फ भारतीय सनातन धर्म की विशेषता है कि सबको समान मानते हैं, जहाँ जहाँ अपने अपने योग्य स्थान दिया है। श्री राम जी ने अपना धर्म मतलब ब्राह्मण भक्ति कहकर उससे <clears throat> समझाया, और जब उन्होंने अपने चरणों में उसकी भक्ति देखी तब वो उनके मन को प्रिय लगा। इसके बाद रघुनाथ जी चरण कमलों में सिर नवाकर वो अपनी गति मतलब गंधर्व रूप पाकर आकाश में चला गया। इसके बाद उस गति देकर उसको मुक्ति देने के बाद प्रभु श्री रामचंद्र जी शबरी के आश्रम में पधारे। श्री सीतारामचंद्र स्वामी जी को घर में आया देख शबरी को जब मुनिवर मातंग जी के वचन याद आ गए हैं और अत्यंत प्रसन्नता का अनुभव किया है। कमल के समान नेत्र और लंबी भुजाओं वाले सिर पर जटाओं का मुकुट और वक्षस्थल पर वनमाला धारण किए हुए सांवले और गोरे दोनों भाइयों के चरणों में शबरी लिपट गई। वह प्रभु के प्रेम में ऐसी मग्न हो गई है कि उसके मुख से वचन नहीं निकलता है। वो बार बार उनके चरण कमलों में सिर नवाती हैं। फिर जल लेकर आदर पूर्वक दोनों भाइयों के चरण धोकर उन्हें सुंदर आसनों पर बिठाती है। इसके बाद क्या हुआ? कंद मूल फल सुरस अति दिय राम कहूँ आनी, प्रेम सहित प्रभु खाएं बारंबार बखानी। शबरी ने बहुत ही रसीले और स्वादिष्ट कंद मूल और फल लाकर प्रभु श्री रामचंद्र जी को दिए। प्रभु ने बार बार अत्यंत सराहना करके करते करते ही उन्हें प्रेम पूर्वक खाया, क्योंकि इससे ये पता चलता है कि कौन दिया है, ये बात नहीं है। इस घटना के माध्यम से प्रभु श्री रामचंद्र जी के माध्यम से ये कहना चाहते हैं कि प्रभु के लिए भक्ति ही मुख्य है। कोई जाति धर्म ये ये बात तो ये हमारी कल्पना है, इसमें भगवान का या तुलसीदास का कोई दोष नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीमन नारायण।